नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोग रेलवे में नए पैटर्न पर आधारित टीसीएस द्वारा 2018 से लेकर 2023 तक पूछा गया सभी प्रश्नों को subject wise और चैप्टर वाइज स्टडी कर रहे हैं। इससे आपकी तैयारी को सटीक डायरेक्शन और परीक्षा में बेहतर लाभ मिलेगा। आज हम लोग फिजिक्स का प्रकाश एवं प्रकाशिकी चैप्टर का पार्ट फाइव वीडियो देखेंगे। जो पीछे का वीडियो नहीं देखेंगे वो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लें। और इस सीरीज में railway NTPC, group D, railway ALP और टेक्नीशियन में जितने भी प्रश्न पूछा गया है 2018 से लेकर अब तक, वो सभी प्रश्न देखेंगे, जिससे कि आपका GK GS काफ़ी शानदार और स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि त्रिकोणीय प्रिज्म के माध्यम से प्रकाश के वर्ण विक्षेपण के दौरान श्वेत प्रकाश रंग डैश रंगों की पट्टियों में विभाजित हो जाता है। तो जो प्रिज्म से गुजरने पर श्वेत रंग जो प्रकाश है वो सात रंगों में विभाजित हो जाती है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ये सात रंगों में विभाजित हो जाती है। नेक्स्ट है, किसी वस्तु को 10 सेंटीमीटर की फोकस दूरी वाले उत्तल दर्पण के सामने 30 सेंटीमीटर की दूरी पर उसके मुख्य अक्ष पर रखा गया है तो इसका प्रतिबिंब बनेगा। तो इसका प्रतिबिंब जीरो सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर के बीच स्थित किसी बिंदु पर बनेगा। ठीक है, एक बार फिर समझिए, किसी वस्तु को एक 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल दर्पण के सामने 30 सेंटीमीटर की दूरी पर उसके मुख्य अक्ष पर रखा गया है तो इसका प्रतिबिंब जीरो सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर के बीच स्थित किसी बिंदु पर बनेगा। नेक्स्ट है, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो क्या होता है? जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो आपतित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब और अपवर्तित किरण सभी एक तल में होती है। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो आपतित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब और अपवर्तित किरण सभी एक तल में होते हैं। नेक्स्ट है कि अंतरिक्ष का रंग काला दिखने का कारण क्या है? तो अंतरिक्ष का रंग काला दिखने का कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होने के कारण ये काला दिखता है। नेक्स्ट है, जब प्रकाश की किरण अवतल दर्पण के ध्रुव पर तिर्यक के रूप में आपतित होती है तो परावर्तित किरण क्या होगा? ठीक है, जब प्रकाश की किरण अवतल दर्पण के ध्रुव पर तिर्यक रूप में आपतित होती है तो परावर्तित किरण ये कोण आई बराबर कोण आर बनाते हुए वापस होगी। इसका करेक्ट आंसर है कोण आई बराबर कोण आर बनाते हुए वापस होगी। नेक्स्ट है कि वक्रता केंद्र डैश पॉलिश करने से अवतल दर्पण में गोलीय केंद्र की ओर डैश है। तो वक्रता केंद्र जो है ये वक्रता केंद्र के विपरीत पॉलिश करने पर अवतल दर्पण में गोलीय केंद्र की ओर अवनमन होता है। ठीक है, वक्रता केंद्र के विपरीत पॉलिश करने से अवतल दर्पण में गोलीय केंद्र की ओर अवनमन होता है। इसका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, सूर्योदय के समय सूरज का लाल रंग का दिखना किसके कारण होता है? तो सूरज का लाल रंग का दिखना ये होता है किसके कारण? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। और सबसे अधिक प्रकीर्णन किस रंग का होता है? बैंगनी रंग का। और सबसे कम प्रकीर्णन लाल रंग का होता है, इसलिए सबसे कम प्रकीर्णन होने के कारण, कारण ही ये लाल दिखाई देता है। नेक्स्ट है कि दो पारदर्शी माध्यमों ए और बी के अपवर्तनांक क्रमशः तीन बट्टा दो और चार बटा तीन है। माध्यम बी के सापेक्ष माध्यम ए का अपवर्तनांक के बराबर होगा, यानी कि माध्यम ए का अपवर्तनांक पूछा है तो माध्यम ए का अपवर्तनांक क्या हो जाएगा? माध्यम बी के सापेक्ष बोला तो बी के सापेक्ष यानी बी का नीचे रह जाएगा और ए का ऊपर रहेगा, है ना। तो ऊपर होगा ए का अपवर्तनांक, ए का अपवर्तनांक तीन बटा दो दिया हुआ है, बी का अपवर्तनांक नीचे डाल देना है चार बटा तीन। अब इसको सीधा कर देंगे तो तीन बटा दो और ये तीन बटा चार हो जाएगा, तीन तिया नौ बटे आठ के बराबर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, किसी बिंदु स्रोत से आने वाला प्रकाश एक अवतल दर्पण द्वारा समानांतर प्राप्त होता है, प्रकाश स्रोत कहाँ स्थित है? किसी बिंदु स्रोत से आने वाला प्रकाश का एक अवतल दर्पण द्वारा समानांतर प्राप्त होता है तो प्रकाश स्रोत कहाँ स्थित है? तो प्रकाश स्रोत इसके फोकस पर स्थित है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि एक प्रकाश किरण एक त्रिभुजाकार कांच के प्रिज्म के माध्यम से अपवर्तित होती है, आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच के कोण को क्या कहा जाता है? एक प्रकाश किरण एक त्रिभुजाकार कांच के प्रिज्म के माध्यम से अपवर्तित होती है, आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच के कोण को क्या कहा जाता है? तो विचलन कोण कहा जाता है, है ना। इसका करेक्ट आंसर हो गया विचलन कोण। फिर समझिए, देखिए एक प्रकाश किरण एक त्रिभुजाकार कांच के प्रिज्म के माध्यम से अपवर्तित होती है तो आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच का कोण विचलन कोण कहा जाता है। नेक्स्ट है कि डिश एंटीना से तीव्र सिग्नल प्राप्त करने के लिए डिश एंटीना के रिसीवर को कहाँ रखा जाना चाहिए? डिश एंटीना से तीव्र सिग्नल प्राप्त करने के लिए डिश एंटीना को इसके डिश के सामने फोकस पर रखना चाहिए, डिश के सामने फोकस पर रखा जाना चाहिए। नेक्स्ट है कि जब प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है, सघन माध्यम जो कि जैसे सघन माध्यम जैसे एक कांच ले लीजिए और एक वायु लीजिए, तो जो कांच है वो सघन माध्यम हो जाता है और वायु है वो विरल माध्यम होता है। तो जब पूछा है कि जब किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो क्या होता है? जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो अब जो किरण है अभिलंब से दूर झुक जाती है, ठीक है। जब वो सघन माध्यम से प्रकाश जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो प्रकाश क्या है, अभिलंब से दूर झुक जाती है, और जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएगी तो वो अभिलंब की ओर झुक जाएगी, ठीक है। तो ये आंसर हो जाएगा जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएगी। अभी क्या है, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वह अभिलंब से दूर झुक जाएगी। नेक्स्ट है कि जब अंतरिक्ष से पृथ्वी का कोई फोटोग्राफ लिया जाता है, जब अंतरिक्ष से पृथ्वी का कोई फोटोग्राफ लिया जाता है तो उसकी पृष्ठभूमि काली क्यों दिखाई देती है? तो इसका कारण है कि प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होने के कारण। नेक्स्ट है कि यदि किसी प्रतिबिंब का आवर्धन 0.65 है तो उस प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी? तो उस प्रतिबिंब की प्रकृति वास्तविक, उल्टा और छोटा होगा। नेक्स्ट है कि सफ़ेद प्रकाश की एक किरण एक कांच के प्रिज्म से होकर गुजरती है और एक स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। निम्नलिखित में से कौन सा रंग घटक सबसे कम झुकता है? पीला, नारंगी, नीला और बैंगनी। तो इसमें से कौन सा सबसे कम झुकता है? ठीक है, प्रकाश, सफ़ेद प्रकाश की किरण एक कांच के प्रिज्म से होकर गुजरती है और एक स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। निम्नलिखित में से कौन सा रंग घटक सबसे कम झुकता है? तो सबसे कम झुकता है इसमें से नारंगी, है ना। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नारंगी। नेक्स्ट है, एक गोलीय दर्पण का आकार इस प्रकार बढ़ता है कि उसकी वक्रता त्रिज्या दोगुनी हो जाती है, तो उसकी फोकस दूरी भी बढ़कर दोगुनी हो जाएगी, है ना। एक गोलीय दर्पण का आकार इस प्रकार बढ़ता है कि उसकी वक्रता त्रिज्या दोगुनी हो जाती है, वक्रता त्रिज्या दोगुनी होगी तो उसकी फोकस दूरी भी बढ़कर दोगुनी हो जाएगी। नेक्स्ट है कि दो पारदर्शी माध्यमों को पृथक करने वाले एक इंटरफेस पर आपतित एक प्रकाश किरण का मार्ग चित्र में दर्शाया गया है। माध्यम ए के सापेक्ष माध्यम बी के अपवर्तनांक एन को किसके द्वारा दर्शाया जाता है? तो किसके द्वारा दर्शाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि जो क्या है ना, अपवर्तनांक एन का मान जो है वो हमेशा एक से अधिक होगा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एक से अधिक होगा। नेक्स्ट है कि पेंसिल को पानी में डुबाने पर क्या होता है? तो पेंसिल को पानी पर डुबाने पर क्या होता है? पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है, ठीक है। जैसे कि एक क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है कि जैसे कि पानी में बाल्टी भरी है, ठीक है, पानी पानी से भरी बाल्टी में छड़ डुबाने पर वो मुड़ी हुई प्रतीत दे, हो, दिखाई देता है, तो वैसे क्यों? तो ये होता है अपवर्तन के कारण होता है। नेक्स्ट है कि यदि एम, भी और यू क्रमशः आवर्धन, प्रतिबिंब दूरी और वस्तु दूरी है, यानी कि एम जो है ये आवर्धन है और भी प्रतिबिंब दूरी और यू वस्तु दूरी को निरूपित करता है, तो एक लेंस के लिए एम, भी और यू के मध्य का सही संबंध होगा। तो इसका सही सूत्र क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी होगा। आवर्धन बराबर हो जाएगा प्रतिबिंब की दूरी बटा वस्तु की दूरी होगा। नेक्स्ट है कि एक गोलाकार दर्पण के लिए ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच की दूरी डैश होती है। एक गोलाकार दर्पण के लिए ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच की दूरी क्या होगा? ध्रुव और फोकस के बीच की दूरी दोगुनी होती है, है ना, दोगुनी दूरी होती है। एक गोलाकार दर्पण के लिए ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच की दूरी ध्रुव और फोकस के बीच की दोगुनी दूरी होती है। नेक्स्ट है गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष के नीचे किसी वस्तु के प्रतिबिंब की ऊंचाई डैश है। गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष के नीचे किसी वस्तु के प्रतिबिंब की ऊंचाई ऋणात्मक है, ठीक है। देखिए गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष के नीचे नीचे किसी वस्तु के प्रतिबिंब की ऊंचाई ऋणात्मक होगी। नेक्स्ट है कि एक 12 सेंटीमीटर लंबी एक वस्तु को अवतल लेंस से 15 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है, इसकी 8 सेंटीमीटर की आभासी प्रतिबिंब डैश दूरी पर प्राप्त की जाती है। तो ये माइनस दस सेंटीमीटर दूरी पर प्राप्त की जाती है। एक 12 सेंटीमीटर लंबी एक वस्तु अवतल लेंस से 15 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है, इसकी 8 सेंटीमीटर की आभासी प्रतिबिंब माइनस दस सेंटीमीटर की दूरी पर प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट है प्रिज्म के माध्यम से श्वेत प्रकाश के गुजरने पर इसका वर्ण विक्षेपण होता है, विचलन कोण डैश होगा। प्रिज्म के माध्यम से श्वेत प्रकाश के गुजरने पर इसका वर्ण विक्षेपण होता है, विचलन कोण जो है वो विचलन कोण तरंगदैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होगा। जो विचलन कोण है तरंगदैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होगा। नेक्स्ट है कि एक आपतित किरण अवतल दर्पण के फोकस से होकर गुजरती है तो परावर्तित किरण डैश होगा। एक आपतित किरण अवतल दर्पण के फोकस से होकर गुजरती है तो परावर्तित किरण ये मुख्य अक्ष के समानांतर होती है। नेक्स्ट है कि जब प्रकाश किरणों का समानांतर पुंज एक मीटर फोकस दूरी के उत्तल दर्पण पर आपतित होने पर होने पर तो परावर्तित किरणें डैश होगा। तो ये क्या होगा? देखिए जब प्रकाश किरणों का समानांतर पुंज एक मीटर फोकस दूरी के उत्तल दर्पण पर आपतित होने पर तो परावर्तित किरणें परावर्तित किरणें दर्पण के पीछे एक मीटर की दूरी पर एक बिंदु से अपसरित होती हुई प्रतीत होगी। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों इस तरह से Railway previous year question का, जैसे कि 2018 से 23 तक ग्रुप डी में फिजिक्स का जो चैप्टर है प्रकाश एवं प्रकाशिकी में ग्रुप डी में 125 प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। अब कल से जो है हम लोग रेलवे NTPC में जो क्वेश्चन पूछा गया है तो वो देखेंगे, फिर एएलपी और टेक्नीशियन यानी कि सब इसमें जो इस चैप्टर से पूछा गया है तो सभी का देखेंगे, ठीक है। इस चैप्टर से जितने भी प्रश्न पूछा गया है वो सभी प्रश्न बारी बारी से देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहे, मुस्कुराते रहे। जय हिंद दोस्तों।